आपको बता दें कि Uttar Pradesh में समाजवादी पार्टी के नेताओं के घर पर आयकर विभाग के ताबड़तोड़ छापे चल रहे हैं। मऊ में पार्टी के राष्ट्रीय सचिव राजीव राय के घर पर Income Tax का छापा पड़ा है।
और मैं आपको बता दूँ कि हमारे सभी फोनों को सुना जा रहा है।
तो मैं जानना चाहता हूँ कि वो अदृश्य शक्ति कौन है जहाँ से बार बार ऊपर वाले के यहाँ से फोन आ रहा था।
फिर ED और CBI ये तो लोग मतलब ये अभी लोग एक तरह से वेट कर रहे थे कि <laughs> बाद में कि इसको भी आना ही है, चुनाव में उतरना ही है।
एक फ्री और fair इलेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो प्रतियोगी भाग ले रहे हैं इस मुकाबले में, इस प्रतियोगिता में, उन्हें बराबर का चांस मिलना चाहिए। भाजपा को भी चांस मिलना चाहिए, समाजवादी पार्टी को भी, BSP को भी, Congress पार्टी को भी। नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं आरफा खानम शेरवानी। Uttar Pradesh चुनाव की गर्मी अपने शबाब पर है और इस गर्मी में, इस पूरे चुनावी कैंपेन में जो पार्टियां हैं वो तो हैं मैदान में, लेकिन इसके अलावा किस तरह से income tax department, Enforcement Directorate, इस तरह के जो सरकारी विभाग हैं वो शामिल हो गए हैं। मैं ये कहने की कोशिश कर रही हूँ कि किस तरह से Income Tax की रेड्स पड़ रही हैं, खासकर उन लोगों के ऊपर जो कि समाजवादी पार्टी के नेता Akhilesh Yadav, जो कि भाजपा के और Yogi Adityanath के मेन चैलेंजर हैं, सबसे बड़ी चुनौती वही पेश कर रहे हैं कि मुख्यमंत्री के तौर पर आदित्यनाथ मुख्यमंत्री बनेंगे अगले चुनाव में या Akhilesh Yadav को दोबारा चांस मिलेगा। उनके सबसे करीबी लोग जो हैं, जो उनके इनर सर्कल के लोग हैं, उनके दफ्तरों पर, घरों पर छापे मारे जा रहे हैं। इसको 50 घंटे से भी ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है, अभी तक कोई सरकारी बयान इस प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग तक हमारे पास नहीं आया कि हम आपको बता सकें कि आखिर सरकारी एजेंसियां क्या कह रही हैं। इन लोगों के नाम आपको मैं बता देती हूँ जो अभी तक प्रकाश में आए हैं, जिन्होंने कहा है कि उनके ऊपर रेड हुई है। जैनेन्द्र यादव हैं जो कि काफ़ी करीबी माने जाते हैं Akhilesh Yadav के, विशाल खांड हैं, गोमती नगर के उनके घर पर सर्च चली है, यानी कि ये तमाम खोजबीन हुई है एजेंसी की तरफ से। और इसके अलावा राजीव राय एक प्रोमिनेंट, एक बड़े नेता हैं, उनके ऊपर भी इस तरह की रेड हुई है। उनकी हम आपको बयान भी सुनवाएंगे कि उन्होंने क्या कहा। इसके अलावा एक प्रोमिनेंट कॉन्ट्रैक्टर हैं मनोज यादव, पंजाबी बाग मैनपुरी में लोकेलिटी है, ये एक इलाका है जहां ये रेड पड़ी है, वो भी Akhilesh Yadav के करीबी माने जाते हैं। इसके अलावा भी कई और लोगों के नाम आ रहे हैं। तो सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि आप ये देखिए कि क्या अगर मान लेते हैं कि ये वायलेशन कर रहे थे, ये लोग Income Tax के जो रूल्स रेगुलेशंस हैं नहीं मान रहे थे, क्या आम जनता, क्या भारत का प्रबुद्ध नागरिक इस बात पर विश्वास कर सकता है कि सिर्फ एक पार्टी के नेता एक नेता से जुड़े हुए जो इनर सर्कल के लोग हैं सिर्फ वही वायलेशन कर रहे थे। कभी ऐसा क्यों नहीं होता कि भाजपा के नेता, भाजपा के करीबी नेता या भाजपा के करीबी लोग या उनके परिवार, रिश्तेदार, उनके सर्कल्स, उनके दोस्त, उनके उनसे जुड़े हुए कारोबारी जो उन्हें फंड देते हैं, जो हम इलेक्टोरल बॉन्ड्स के जरिए कभी नहीं जान पाते कि आखिर जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसे कितना पैसा मिला, क्यों मिला, कब मिला, ये उनके ऊपर कभी रेड नहीं पड़ती। क्या वो कभी वो इतने सच्चे ईमानदार लोग हैं कि कभी उनके ऊपर कोई रेड नहीं पड़ती, कभी उनका कोई कानूनी गैर कानूनी मामला हमारे सामने नहीं आता? इसमें सबसे ज़्यादा हैरानी और अफसोस की बात यह है कि एक लोकतंत्र में चुनाव सबसे महत्वपूर्ण होता है, यानी कि एक नागरिक के वोट देने का अधिकार, और सबसे बड़ी बात है एक निष्पक्ष और स्वस्थ चुनाव, जिसे फ्री एंड fair इलेक्शन कहा जाता है। एक फ्री और fair इलेक्शन के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो प्रतियोगी भाग ले रहे हैं इस मुकाबले में, इस प्रतियोगिता में, उन्हें बराबर का चांस मिलना चाहिए। भाजपा को भी चांस मिलना चाहिए, समाजवादी पार्टी को भी, BSP को भी, Congress पार्टी को भी, और बाकी छोटी-छोटी पार्टियां हैं उन सबको बराबर का मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी किस्मत आजमाएं। लेकिन आप ये देखिए कि भारत के लोकतंत्र में, जिसको अब ये कहा जा रहा है, जो विदेशी एजेंसियां हैं वो ये कह रही हैं कि इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी है ये, यानी एक तरह से चुनावी तानाशाही बन गया है भारत। लेकिन चुनाव भी यहाँ निष्पक्ष तरीके से नहीं हो पा रहा है, क्योंकि बराबर का जो एक लेवल प्लेइंग फील्ड अंग्रेजी में कहते हैं कि एक बराबरी की जो प्रतियोगिता है वो नहीं हो पा रही है। आप ये देखिए कि किस तरह से जो मीडिया है वो एक तरफा उसका पलड़ा झुका हुआ है कि नब्बे फीसद, पचानवे फीसद जो हिस्सा है कवरेज का वो भाजपा को मिलेगा। मैंने आपको बताया इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में, ये तमाम एजेंसियों का आप काम देख लीजिए, सीबीआई से लेकर ईडी और आईटी, इसके अलावा पूरी की पूरी सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल जिसको सरकारी फंक्शंस के नाम पर किया जा रहा है उन कार्यक्रमों को, जो कि दरअसल एक पॉलिटिकल पार्टी को फायदा पहुंचाने की सीधे तौर पर खुल्लम खुल्ला ये कोशिश नहीं बल्कि खुल्लम खुल्ला एक तरह से चुनौती है कि आप क्या कर सकते हैं, आप कोई किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता, सत्तारूढ़ पार्टी से कोई सवाल नहीं किए जा सकते। हद तो यहाँ तक आ चुकी है कि इलेक्शन कमीशन से जुड़े हुए लोग, सीईसी और ईसी से जुड़े हुए लोगों को अब पीएमओ यानी जो प्रधानमंत्री कार्यालय है वो समन करता है। आप सीधे ये देखिए, सीईसी जिसके ऊपर चार्ज ये है कि वो निष्पक्ष चुनाव कराए, उस सीईसी और उस इलेक्शन कमीशन चुनाव आयोग की भी निष्पक्षता पर भारत के इतिहास में शायद ही बहुत कम ऐसे मौके रहे हैं जब इतने गंभीर सवाल उठ रहे हों। तो ऐसे में क्या ये मान लिया जाए कि जब तमाम तरह की सरकारी मशीनरी का, तमाम तरह के सरकारी दफ्तरों का, जिस तरह से मीडिया का एक बड़ा धड़ा, एक का, काले रंग की बड़ी सी पट्टी जनता की आंखों पर बांध देना चाहती है, ऐसे में क्या ये डेस्परेशन जो है, जो ये निराशा है, ये साफ तौर पर नजर आ रही है, ये एक बौखलाहट नजर आ रही है भाजपा, उनके नेता, उससे जुड़े हुए लोगों के ऊपर? क्योंकि हम ये देख रहे हैं तस्वीरों में, देखिए कि जिस तरह से दीवानेपन से जो क्रेज हम देख रहे हैं Akhilesh Yadav को लेकर, जिस जुनून से वहाँ लोग उनकी रैलियों में हिस्सा ले रहे हैं और मैं ऑपोजिशन का जिक्र कर रही हूँ, यानी आप ये देखें कि सरकारी जो महकमा है वो सत्तारूढ़ पार्टी को सपोर्ट करता है और उसके फेवर में लोग जाते हैं, ये तो बहुत देखा है, लेकिन एक जो ऑपोजिशन का लीडर है उसके फेवर में जिस तरह से जनता सड़कों पर निकल रही है, आधी आधी रात को वो रैलियां कर रहे हैं और वहाँ पर जो लोग जमा हो रहे हैं, क्या इस सब को देखकर जिस तरह की नर्वसनेस भारतीय जनता पार्टी में दिख रही है, क्या इसी वजह से इन सरकारी एजेंसियों का इस्तेमाल किया जा रहा है? अब सिर्फ कुछ ही हफ्ते बाकी हैं जबकि चुनाव होना है, उससे ठीक पहले इस तरह की कार्रवाई देखने को मिल रही है। तो ये तमाम नेताओं के नाम मैंने आपको बताए। इसके अलावा आप ये भी देखिए कि समाजवादी पार्टी की सांसद जया बच्चन, जिनकी बहू ऐश्वर्या राय बच्चन जो कि जानी मानी फिल्म अभिनेत्री हैं, उनको भी Enforcement Directorate ने समन किया है पनामा पेपर्स के मामले में। तो आप ये कई साल पुराना ये मामला है, अभी सिर्फ यूपी चुनाव से पहले। मैं कह रही हूँ जांच सबकी होनी चाहिए कानूनी तरीके से। जो सरकारी एजेंसियां हैं इनको पूरा हक है, बल्कि इनकी जिम्मेदारी है कि ये इस तरह की जो जांच पड़ताल करनी है ज़रूर करें। लेकिन क्या ये आम जनता के लिए, पत्रकारों के लिए, एक्सपर्ट्स के लिए ये देखना क्या बहुत मुश्किल है कि आखिर चुनाव से ठीक पहले वो लोग जो कि ऑपोजिशन से जुड़े हुए हैं उन्हीं लोगों के साथ इस तरह की कार्रवाई क्यों की जा रही है? क्या ये उन लोगों को डराने की भी एक साजिश, एक तरकीब, एक प्रक्रिया है जो ये पोटेंशियल डोनर्स हो सकते हैं, फंडर्स हो सकते हैं, सपोर्टर्स हो सकते हैं ऑपोजिशन पार्टी के लिए? क्योंकि आप जानते हैं कि देश में जो चुनाव है, चुनाव कितनी महंगी एक तरह से पूरी प्रैक्टिस है, कितना ज़्यादा पैसा चुनाव लड़ने में लगता है एक इंडिविजुअल कैंडिडेट से लेकर और पॉलिटिकल पार्टीज़ तक। उसके अलावा मैं ये नहीं कह रही हूँ कि गैर कानूनी तरीके से, लेकिन कानूनी तरीके से ही जिस तरह से जो सपोर्ट करने की, समर्थन करने की कोशिश करें वहाँ लोग अपोजिशन को, क्या उन सबको भी ये डराने की एक कोशिश है कि आप सिर्फ भाजपा को फंड कर सकते हैं, आप सिर्फ भाजपा का समर्थन कर सकते हैं, लेकिन अगर ऑपोजिशन के साथ ऐसा किया जाएगा तो आपको इस तरह का खमियाजा भुगतना पड़ेगा। तो ये बेहद फिक्र की बात है, अफसोस की बात है कि राजीव राय का, का ये बयान आइए सुन लेते हैं, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि किस तरह से जब ये रेड चल रही थी तो जो अदृश्य ताकतें थीं, जो बिल्कुल एक ऐसी इनविजिबल पावर्स जो आदेश दे रही थी कि किस तरह से ये आईटी ऑफिशियल्स वहां पर रेड कर रहे हैं, आइए उनको सुन लेते हैं।
देख रहे थे पीएससी तक बुला ली गई थी, उनसे भी वो अधिकारी बार बार बोले थे, क्योंकि सुबह सात बजे पीएससी या पुलिस के सिपाही आ गए थे और अभी दो घंटा में छोड़ दे रहे हैं, आधा घंटा में छोड़ दे रहे हैं। उधर जब रात को ग्यारह बजे अध्यक्ष जी पुलिस ने बगावत करना शुरू किया तो सीओ आके Income Tax अधिकारी पर फट पड़े कि आप ये क्या कर रहे हैं, अगर रखना है तो रहिए, हर दो घंटे में किसी से पूछ कर आते हैं, बोलते हैं कि अभी हर दो घंटे में तो आप अपने अधिकारी से पूछ रहे हैं तो मैं भी अपने अधिकारी से पूछ कर पुलिस ले जा रहा हूँ, फिर झेलिएगा। ऐसी नौबत आ गई। तो मैं जानना चाहता हूँ कि वो अदृश्य शक्ति कौन है जहां से बार बार ऊपर वाले के यहाँ से फोन आ रहा था। साथियों, हम समाजवादी सिपाही हैं और हमारे प्रेरणा स्रोत हमारे बगल में बैठे हैं, न डरेंगे न झुकेंगे, लेकिन अपने समाज के लोगों से भी याद दिलाना चाहूंगा कि मनोज सिन्हा, ए के शर्मा, राजीव राय कब आत्मचिंतन और एहसास करोगे। धन्यवाद।
मेरे मेरे नहीं नहीं, सौ रुपया कम मत करो, सत्रह हजार छह सौ मेरे पास थे और मेरे चार स्टाफ थे, सबका मिला के पचास हजार, तो टोटल अगर जोड़ोगे तो मेरे ख्याल से छिहत्तर हजार साठ हजार था, छिहत्तर हजार छह सौ रुपये थे। और बेचारे ले नहीं जा सके शर्म के मारे, तो मुझसे दस्तखत करा के, और मैंने किसी चैनलों पर कुछ और बातें देखा तो मेरे पास डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है कि उस सारा पांचों चारों पांचों आदमी मिलाकर छिहत्तर हजार छह सौ है, जिसमें मेरा सत्रह हजार छह सौ।
और मैं आपको बता दूँ कि हमारे सभी फोनों को सुना जा रहा है। हमारे जितने भी फोन हैं समाजवादी पार्टी के कार्यालय के या हमारे संबंधित जितने लोग भी हैं, उनके मोबाइल को सुना जा रहा है। सबको लिसनिंग पे लगाया हुआ है और मुख्यमंत्री खुद शाम को कुछ की रिकॉर्डिंग सुनते हैं। तो सोचिए, ये अनुपयोगी सरकार है। इसलिए आप लोग भी सावधान रहें। अगर हमसे संपर्क करते हो, फोन करते हो, तो ये मान के चलना कि आपकी रिकॉर्डिंग है।
राजीव राय को सुना आपने, साथ ही Akhilesh Yadav को भी। Akhilesh Yadav ये कह रहे हैं कि ये मान के वो चल रहे हैं कि सबके फ़ोन रिकॉर्ड हो रहे हैं और शाम को योगी जी फ़ोन सुनते हैं, ये तमाम रिकॉर्डिंग हो रही है। उन्होंने हल्के फुल्के तरीके से ये बात ज़रूर कही, लेकिन एक पब्लिक मंच से पत्रकारों के सामने ये बात कही और इसको ज़्यादा गंभीरता से इसलिए भी लिए जाने की ज़रूरत है क्योंकि हम जानते हैं, आपने देखा वायर पर जो पेगासस स्पाईवेयर है कितना आसान है किसी के भी फ़ोन में डाल देना, और हम जानते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में जो अपोजिशन के लीडर्स हैं, जो सबसे महत्वपूर्ण लोग हैं भारत में, उनके फ़ोन्स में इसको इसको डाला गया स्पाईवेयर को, और उनके ऑडियो से लेकर वीडियो से लेकर तमाम इन्फॉर्मेशन, यानी कि पूरे के पूरे फ़ोन्स पर कब्जा कर लिया गया लोगों के। तो बेहद फिक्र की बात यहाँ पर यह हो रही है कि चुनाव से ठीक पहले ये शंका, ये शुबा अगर लोगों के दिल दिमाग में आता है, और जिसकी एक, एक ठोस वजह है कि क्या उनका वोट सही जगह पर पहुंच रहा है, दूसरी बड़ी बात कि क्या लोगों तक सही सूचना पहुंच रही है, क्योंकि सूचना के आधार पर ही जितनी इन्फॉर्मेशन लोगों को मुहैया है उसके आधार पर ही वो ये तय करते हैं कि क्या उन्हें किस पार्टी को वोट देना है, किस बुनियाद पर देना है, उनके मुद्दे क्या हैं। वरिष्ठ पत्रकार मनोज सिंह गोरखपुर से हमारे साथ जुड़ रहे हैं। मनोज जी, हैरानी ये हो रही है कि सुप्रीम कोर्ट ने, मैंने जैसे कहा कि एक बार कहा था कि सीबीआई किस तरह से पिंजरे में बंद वो तोता है, लेकिन ये तोते इतने सारे हो गए हैं, अलग-अलग रंग बिरंगे हो गए हैं कि अब ED के बारे में भी ये कहा जा रहा है, आईटी डिपार्टमेंट के बारे में कहा जा रहा है। आपको नहीं लगता कि जनता ये समझती है कि ये सब अचानक चुनाव से ठीक कुछ हफ्ते पहले क्यों हो रहा है?
अब तो चूँकि BJP का ये सारे टूल्स जो इस्तेमाल करती है, वो 2014 से के बाद से लगातार लोग देख रहे हैं। हर चुनाव में इस तरह की एक सिलसिला होता है। BJP का एक काम करने का एक तरीका बन गया है कि वो एक एक करके पहले अपने सरकारी जो संसाधन है उसका देखिए आप इस यूपी के चुनाव में कितना भीषण दुरुपयोग हो रहा है कि प्रधानमंत्री के हर कार्यक्रम में पूरा रोडवेज़ की सारी बसें 2000 से ढाई हज़ार बसें लगाना, सारे जो जो कर्मचारी हैं, शिक्षक हैं और जो और भी जितने पंचायतों में काम करने वाले कर्मचारी हैं, यहाँ तक कि बाकायदे जो ज़िले के अधिकारी हैं वो आर्डर करके लोगों को बुला रहे हैं। तो ये एक एक तरीका ये भी देखने में आ रहा है। फिर ED और सीबीआई ये तो लोग मतलब ये अभी लोग एक तरह से वेट कर रहे थे कि <laughs> बाद में कि इसको भी आना ही है, चुनाव में उतरना ही है। फिर आप देखिएगा चुनाव की तारीखों की घोषणा भी आ, उसी तरह से, क्योंकि अभी आप आ, इनको अभी मोबाइल और ये स्मार्टफ़ोन और ये सब बांटने हैं, तो उसके लिए भी वेट किया जा रहा है कि ये सब लोग डेट भी लोग कह रहे हैं कि जब ये बढ़ जाएगा और जनवरी के फर्स्ट वीक तक अभी 25 से स्टार्ट होगा, ये बढ़ जाएगा। तो एक तरह से ये धीरे धीरे जो प्रैक्टिस BJP की रही है, किसी भी राज्य में चुनाव होते, चाहे बिहार में चाहे बंगाल में, हर जगह, फिर विपक्षी नेताओं को किन्हीं किन्हीं का तरीके से अपने ट्रैप में लेने की कोशिश, उन पर दबाव बनाने की कोशिश, यहाँ तक कि उनके संसाधनों को छीन लेने तक की कोशिश कि वो चुनाव में पूरी तरह से ठीक से न लड़ सके।
मनोज जी, पहले से ही ये बहुत ही गैर बराबरी की प्रतियोगिता है, ये जो मुकाबला है ये बराबरी का नहीं है। मीडिया कवरेज देखिए किस तरह से पूरी तरीके से फेवर में है जो सत्तारूढ़ पार्टी है उसके। पैसे का हम मामला देखें तो पूरे तरीके से जो बॉन्ड्स हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड्स, उसको लेकर कोई भी क्लैरिटी हमारे सामने नहीं है, वो भी सीधे सीधे सत्तारूढ़ पार्टी के फेवर में जाती है। अब इस तरह से ये इंस्टीट्यूशंस का जो इस्तेमाल हो रहा है, तो एक लोकतंत्र में बुनियादी सवाल ये उठने लगा है कि क्या जब बराबरी के ही प्रतियोगी नहीं है तो उसे कैसे एक फ्री एंड fair इलेक्शन कैसे मान लें हम?
फ्री एंड fair तो अब केवल एक बात तक रह गई है, क्योंकि अब चुनाव आयोग तक की भूमिका पर, अब जिस तरह से चुनाव आयोग पर पीएमओ कार्यालय में बुलाने पर बैठक करने जा रहा है, तो अब किसी को भी, और ये बात नीचे तक पहुँच गई है, लोग गाँव में भी आम तौर पर चर्चा कर सकते हैं। जैसे एक जगह मैं देख रहा था कि बात हो रही थी तो वो उन्होंने कहा कि बिहार में तो जीत रहे थे, लालू जीत रहे थे और फिर अगली सुबह हार गए। फिर तो लोगों को ईवीएम तक पर संदेह होने लगा है, चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर कोई भरोसा नहीं रह गया है। तो BJP ने एक तरह से चुनाव की विश्वसनीयता को तो एकदम मतलब खत्म सा कर दिया है, और इसलिए कि लोग किसी पर, इसलिए जो बात एक डायलॉग चलता है ना, जो BJP के नेता भी कहते हैं कि कुछ भी हो आएगा तो योगी ही या आएगा तो मोदी ही।
हम्म, हम्म।
ये एक एक जुमला है मतलब लोगों में ये विश्वास दिलाने के लिए आप कुछ भी कर लो। और ब दिल्ली के चुनाव में तो एक य यहाँ तक मामला हो गया कि अगर आप मुझे हराते हो तो आपको सज़ा भी दी जाएगी। तो दिल्ली के जो सांप्रदायिक अ, जो घट अ अ, न वो हुए घटनाएँ हिंसा हुई, वो उस पर स वो उसमें सरकार संलिप्त केंद्र सरकार की संलिप्तता थी, उनकी एजेंसियों की संलिप्तता थी और अ, वो ये ये भी उन्होंने बताया कि अगर आप जनता की ये तमाम हम हथियार इस्तेमाल करते हैं, आप सारे इंस्टीट्यूशन को लगा देते हैं, सरकारी पूरी सरकार को चुनाव में ल झोंक देते हैं, इसके बाद भी अगर हम आते हैं तो जनता को सज़ा भी दे सकते हैं।
हम्म।
ये दिल
यानी सत्ता में बने रहने के लिए सब कुछ करना पड़ेगा, अधिकारियों के डिप्लॉयमेंट से लेकर जनता को सज़ा देना। आपने बहुत अच्छा उदाहरण दिया। आखिरी बात मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि क्या आपको लगता है इससे वो लोग जो कि समर्थन करना चाहते होंगे, जो विपक्षी पार्टियां हैं उनका, चाहे समाजवादी पार्टी हो या Congress पार्टी हो या BSP हो, फिलहाल चूंकि मेन चैलेंजर समाजवादी पार्टी और Akhilesh Yadav हैं, इसलिए उनसे जुड़े हुए लोगों को निशाना बनाया गया है, क्या आपको लगता है इससे लोग हतोत्साहित होंगे? क्या वाकई इसका वो नतीजा हो सकता है जो सरकार चाहती है?
नहीं, बल्कि मैं तो देख रहा हूँ कि उल्टा है कि जिन लोगों के यहाँ छापे पड़े वो इस तरह से तन कर खड़े हुए हैं, जिस तरह के उनके स्टेटमेंट्स आए हैं, तो मुझे लग रहा है कि अब तो धीरे-धीरे एक दूसरे तरह की अ, जनता में भी ये बात चली गई है और जितना ही अ, ये मतलब जो जब छापे पड़े तो लोगों ने मान अ, कहना शुरू कर दिया कि ये तो ब अ, BJP की हताशा का ही परिचायक है। तो ये एक उल्टा प्रभाव बल्कि जनता हमेशा देखिए भा भा भारत में एक ख़ास बात रही है कि स सरकारी दमन जितना ज़्यादा बढ़ता है और जिसके ऊपर ज़्यादा होता है उसको उसको समर्थन मिलता है और जनता इसको कभी अ अ अ अ अ, मतलब अलग तरह से ही इसको देखती है, कि वो मानती है कि ठीक है, बाकी सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन अगर आप सत्ता का उपयोग करके किसी को उत्पीड़ित करते हैं, तो उसके उसके साथ जनता खड़ी होती है और जो उत्पीड़ित करते हैं उनको उनको सबक सिखाने का भी काम करती है।
बहुत बेहतरीन बात आपने, और शायद उम्मीद पे दुनिया कायम है और इसीलिए इस उम्मीद के साथ ही मैं आपसे बातचीत का खात्मा भी करती हूँ। जो आप कह रहे हैं कि जनता प्रबुद्ध है, जनता समझती है, हमारा पिछहत्तर साल पुराना लोकतंत्र है और समझते हैं कि सरकारी दमन एक पार्टी झेल रही है या विपक्षी पार्टियां झेल रही हैं। उम्मीद ही हम ये करते हैं कि वाकई जनता की आंख खुलेगी और जनता देख सकेगी और जो मैनिपुलेशन चल रहा है हमारे लोकतंत्र को पूरे तरीके से अपने हाथ में लेकर तोड़ने मरोड़ने का, वो सत्तारूढ़ पार्टी को वो आज़ादी जनता नहीं देगी। शुक्रिया आपका मनोज जी।
धन्यवाद।
Get a sneak peek of exclusive content before everyone else for channel members only. Memberships start at rupees 89. Hit the join button below.